Hello friends, welcome to Raj Malhotra's IAS Academy. तो दोस्तों आज हमारा जो डिस्कशन का टॉपिक है वो है आपके जो लेटेस्ट एग्रीकल्चर बिल जो आए हैं तीन, ठीक है। तो दोस्तों आपको जैसे पता ही है कि इन एग्रीकल्चर बिल्स के ऊपर बहुत ज़्यादा हल्ला गुल्ला अभी या शोर जिसको बोल सकते हैं कि मार्केट में चल रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि ये जो बिल आए हैं तीनों, ये बिल हैं क्या और इनमें क्या गवर्नमेंट के जो प्रोविजंस हैं वो कौन से प्रोविजंस को ऐड किया गया है और फार्मर के इश्यूज क्या हैं, ठीक है। अब अगर आपने न्यूज़ में देखा होगा तो वहाँ पे तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं इंटरमिक्स हो चुकी हैं, ठीक। अब यहाँ पे आज हम क्या करते हैं, ये हमारे पास तीन बिल्स हैं, हम तीनों बिल्स को सिंगल सिंगल हम डिस्कस करेंगे कि एक बिल जो है, first bill is the farmers produce trade and commerce promotion and facilitation bill, clear. और सबसे बड़ा जो अभी इशू बना हुआ है वो इस बिल के ऊपर है। इसमें है क्या ये बाद में अभी डिस्कस करता हूँ। दूसरा क्या है, the farmers empowerment and protection agreement on price assurance and farm services bill, second bill है। और तीसरा बिल है the essential commodities amendment bill 2020, ठीक। तो दोस्तों पहले तो आप सबके लिए ये तीनों के नाम ही इंपॉर्टेंट बन जाते हैं अगर आप सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हो, ठीक है। ये तीनों बिल्स आपको इंपॉर्टेंट है कि किसमें क्या है, क्या इसका नाम है। अब अगर मैं इस बिल के बारे में बात करूं तो सबसे पहले ये जो बिल है ना आपका, ये एपीएमसी जो है, सॉरी जो आपकी एपीएमसीज है, ये बिल उसके रिलेटेड है। जो आपकी मार्केट कमेटीज हैं, ये बिल उनके बारे में बात करता है। ये जो आपका सेकंड बिल है दोस्तों, ये है आपका किसके बारे में, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के बारे में। किसके बारे में, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग, ठीक है। ये दूसरा बिल। और ये आपका है तीसरा बिल जो है एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट, ये बात करता है आपका होर्डिंग्स के बारे में, ठीक है, के जमाखोरी, ठीक। तो ये तीनों बिल हैं जो अलग अलग मुद्दों के ऊपर बात कर रहे हैं। ये आपका एपीएमसी मतलब मार्केट कमेटीज, ये है आपका कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग मतलब जिसमें प्राइवेट इंडस्ट्री के साथ फार्मर का डायरेक्ट लिंक होगा, फार्मर उसको डायरेक्ट सेल कर सकता है। और तीसरा बिल है आपका होर्डिंग के बारे में, जमाखोरी के लिए, ठीक। तो इन तीनों को अब अगर मैं सिंगल सिंगल इसको डिस्कस करना चाहूँ तो सबसे पहले ना मैं पहले वाला जो हमारा बिल है इसको डिस्कस करते हैं हम, ठीक है। अब हो सकता है ये, अब देखिए मुझे ये यहाँ से रब करना पड़ेगा, तो पहले मैं ये बिल जो है इसको नहीं रब कर रहा, इसके साथ ही डिस्कस कर रहा हूँ। सेकंड जो बिल है मैं उसका दोबारा नाम नहीं लिखूंगा, अब नाम यहाँ पे आपको क्लियर हो गया है। अब मैं सिर्फ वहां पे सेकंड बिल लिख के उसकी डिस्कशन स्टार्ट करूंगा आगे, ठीक है दोस्तों। तो अब यहाँ पे let me first rub this, ये पूरा का पूरा जो हमारा ये बिल्स हैं, ठीक। हम फर्स्ट बिल को डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे दोस्तों। तो जो हमारा ये फर्स्ट बिल है इसके बारे में अगर देखा जाए, अब बात करते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों ये जो आपका पहला बिल है farmers produce trade and commerce promotion and facilitation. देखिए farmer produce trade and commerce, उसको बेचना, प्रमोशन एंड फैसिलिटेशन के उसको जो फार्मर है उसको ट्रेड में फैसिलिटेट करना, ठीक है। तो अब ये बिल क्या कह रहा है दोस्तों, सबसे पहला प्रोविजन जो इस बिल का है जो ये बात कर रहा है कि जो आपकी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटीज हैं, एपीएमसीज, एपीएमसीज। अब दोस्तों होती क्या है एपीएमसीज, ये वो मंडीज हैं जहां पे फार्मर अपना टोटल जो भी उसकी क्रॉप है उसको सेल करने के लिए मार्केट में आता है। देखो नॉर्मली है क्या इंडिया में क्या सिनेरियो है कि जो आपका फार्मर है ना वो डायरेक्ट जाके जो फार्मर है वो किसी को भी डायरेक्ट सेल आउट नहीं करता, किसी भी थर्ड पर्सन को अगर हम कहें किसी कंपनी को डायरेक्ट सेल नहीं करता। फार्मर क्या करता है, फार्मर के लिए एक मंडी बनाई गई है, किस एक्ट के अंडर, एपीएमसी एक्ट, ठीक। और ये एक्ट किसके अंडर आता है, ये स्टेट गवर्नमेंट की पावर है, स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आते हैं ये आपके एपीएमसी एक्ट, ठीक। एक तो बड़ा सबसे बड़ा मुद्दा यहीं पे आ गया कि एग्रीकल्चर एक स्टेट सब्जेक्ट है, बट उसमें हो क्या रहा है, सेंटर अपने रूल्स बना रहा है, ठीक। तो अब जो आपका फार्मर है उसको सेव करने के लिए, रीजन बीइंग कि गवर्नमेंट ने क्या किया, एक मंडी बना दी। अब मंडी बना दी, फार्मर उस मंडी में आएगा और अपना जो भी उसकी क्रॉप है, जो भी उसका हार्वेस्ट है, वो वहां पे सेल करेगा। क्यों बनाए गए? क्योंकि अगर ये मंडी ना हो, जो गवर्नमेंट की मंडी है, तो कोई भी थर्ड पार्टी को जब फार्मर सेल आउट करने लगेगा तो हो सकता है उस टाइम पे कार्टल सिस्टम बन जाए। जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं वो क्या कर ले, कार्टल बना ले और फार्मर को वो पैसा ना मिल पाए। तो अब गवर्नमेंट ने क्या किया जी, हमारे इंडिया में क्या चल रहा है, एपीएमसी चल रही है, मंडीज हैं, ठीक है। फार्मर आएगा, गवर्नमेंट की मंडी है, उसकी फीस देगा। वहां पे क्या है जी, बिचौलिए, मिडल मैन हैं, जिनको हम आड़तिया बोल देते हैं अगर पंजाब में बात की जाए, ठीक है। तो वो मिडल मैन है, वो फार्मर के वहां पे आएगा और वहां पे आके गवर्नमेंट जो है प्रोक्योर करेगी, ठीक। एफसीआई आपकी जो है वो एमएसपी के ऊपर प्रोक्योर करती है, एमएसपी मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ठीक है। तो ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस है, कहाँ पे मिलता है, जब कोई भी फार्मर आके अपनी फसल को मंडी में बेचता है, ठीक। अगर कोई भी फार्मर ये मंडी में आके फसल को नहीं बेचता तो उसके लिए एमएसपी जो है इंश्योर नहीं होता, पहली बात, ठीक है। तो अब अब मुद्दा क्या है, जो ये आपका बिल कहता है दोस्तों, ये कहता है कि प्राइवेट जो प्लेयर्स हैं, प्राइवेट प्लेयर्स भी मंडी एस्टेब्लिश कर सकते हैं। अभी तक क्या था कि जो मंडी है वो सिर्फ और सिर्फ किसकी होगी, गवर्नमेंट की होगी, ठीक। और अब क्योंकि प्राइवेट प्लेयर भी अपनी मंडी एस्टेब्लिश कर सकते हैं, तो यहाँ पे एक बड़ा मुद्दा छिड़ गया। वो मुद्दा क्या है कि लेट से अब गवर्नमेंट की भी कंपनी है, जैसे आप टेलीकॉम इंडस्ट्री में ले लो, कहीं भी ले लो, ठीक है, एग्जांपल हमारे सामने ही है कि गवर्नमेंट सेक्टर भी है और प्राइवेट सेक्टर भी है, ठीक। तो किसानों को डर क्या है कि जब आपने प्राइवेट मंडी को एस्टेब्लिश करने की पावर दे दी है कि प्राइवेट प्लेयर कोई भी इंडस्ट्री आके, लेट से रिलायंस, मैं सिर्फ और सिर्फ आपको एग्जांपल दे रहा हूं यहाँ पे कि रिलायंस आती है और रिलायंस ने क्या किया, अपनी एक मंडी बना दी, ठीक। तो अब जब रिलायंस ने मंडी बना दी तो लाजमी है कि अगर प्राइवेट प्लेयर है तो रूल्स भी प्राइवेट प्लेयर के ही होंगे, है ना। तो क्या होता है, फार्मर को क्या डर है कि जब आप प्राइवेट प्लेयर को मंडी एस्टेब्लिश करने की परमिशन दे रहे हो तो अब उसको डर है कि आने वाले पाँच सालों दस सालों में क्या होगा, गवर्नमेंट की जो मंडियां हैं ना वो कम हो जाएंगी, ठीक। कहीं भी देख लो, जिस सेक्टर में गवर्नमेंट भी है और प्राइवेट भी है, वहां पे क्या हो रहा है, गवर्नमेंट क्या करती जा रही है, धीरे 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 प्राइवेटाइजेशन हो रही है, ठीक। अब यहाँ पे भी डर क्या है कि अगर प्राइवेट मंडीज को एक बार एस्टेब्लिश करने की परमिशन मिल गई तो अब प्राइवेट प्लेयर्स की मंडीज बढ़ती जाएंगी, गवर्नमेंट की मंडियां जो है वो कम होती जाएंगी, ठीक। और अब दोस्तों गवर्नमेंट की मंडी में एक किसान को मिल रहा है एमएसपी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ठीक। तो किसान को क्या डर है कि अगर गवर्नमेंट की मंडी गई तो उसके साथ साथ ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो उसको मिल रहा है ये भी चला जाएगा, ठीक है। और अगर उसका ये minimum support price, minimum support price क्या होता है दोस्तों, मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता है कि जब भी जो भी किसान है ना अपनी फसल बीजने से पहले, बुआई से पहले, सोइंग सीजन से पहले गवर्नमेंट उसको बोल देती है कि तुम्हारे लिए अगर हम वीट, अगर वो सीजन है, रबी का सीजन है, वीट उगानी है, तो आपके लिए अठारह सौ रुपये पर क्विंटल हम आपको वीट के लिए देंगे, ठीक है। मिनिमम रहेगा ये, आप जितनी मर्जी वीट उगा लो आपको अठारह सौ रुपये मिनिमम मिलेगा पर क्विंटल, ठीक। ये ये है आपका मिनिमम सपोर्ट प्राइस। अब किसान इसीलिए उगाता है, अदरवाइज क्या है, यहाँ पे डिमांड एंड सप्लाई का इशू होता है। जब भी प्राइस होते हैं ना मार्केट में, आपकी डिमांड एंड सप्लाई, अगर आपकी सप्लाई बहुत बढ़ जाए तो आपके प्राइसेस जो है वो नीचे आ जाएंगे। बट गवर्नमेंट क्या कहती है किसान को कि हम आपको ये मिनिमम प्राइस जो है इंश्योर करते हैं, आप जितना मर्जी प्रोड्यूस करो आपको मिनिमम जो चार्जेस हैं ये मिलेंगे, जितनी मर्जी सप्लाई बढ़ जाए आपके प्राइसेस नहीं कम होंगे, ठीक है। इसीलिए जो किसान है वो क्या करता है जी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस के ऊपर वो क्या कर रहा है जी, अपनी फसल को उगा रहा है।
तो किसानों का सबसे पहला जो सबसे बड़ा डर है कि अगर प्राइवेट मंडियां आती हैं, प्लेयर मार्केट में प्लेयर्स आते हैं, तो धीरे धीरे गवर्नमेंट मंडियां बंद हो जाएंगी और उनकी एक्सप्लॉयटेशन जो है स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि वहां पे एमएसपी का कोई भी सिस्टम जो है इंश्योर नहीं किया गया। ठीक, अब इसमें एक और फंडा ऐड कर दिया, फार्मर्स, जो फार्मर है आपका कैन सेल डायरेक्टली। अब दोस्तों इसमें एक चीज और बोल दी गई कि जो आपका फार्मर है ना, फार्मर अभी क्या है, उसको पहले मंडी में आना ही पड़ेगा, ठीक है, मंडी में आके ही वो किसी को भी सेल कर सकता है अपना प्रोडक्ट। बट ये बिल कहता है कि फार्मर जो है वो अपना जो, जो भी उसका प्रोड्यूस है उसको डायरेक्टली सेल कर सकता है, यहाँ पे कोई भी बैरियर्स नहीं होंगे, ठीक है, कोई भी बैरियर नहीं है। किस चीज़ का बैरियर अगर बात की जाए कि कोई भी ज्योग्राफिकल बैरियर नहीं है। मेनली बात किसकी की गई है कि पंजाब का किसान हिमाचल में भी जाके सेल कर सकता है, बिहार में भी कर सकता है, गुजरात में भी जाके सेल कर सकता है, ठीक। अब बहुत अच्छी बात है, अगर फार्मर कैन सेल डायरेक्टली, किसी भी थर्ड पार्टी को फार्मर सेल कर सकता है, कहीं भी कर सकता है, ये तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है ना। बट यहाँ पे एक और दूसरा मुद्दा जो है वो क्या है दोस्तों कि फार्मर क्या है, इंडिया में जो मेजॉरिटी ऑफ फार्मर्स है ना वो है हमारे स्मॉल फार्मर्स, सॉरी इंडिया के जो मेजॉरिटी ऑफ फार्मर्स हैं वो है स्मॉल। स्मॉल फार्मर किसको बोलते हैं, जिसके पास टू हेक्टेयर से कम की ज़मीन हो उसको बोला जाता है स्मॉल फार्मर। अब बहुत अच्छा है, आपने प्रोविज़न ऐड कर दिया कि फार्मर कहीं भी जाके अपनी सेल कर सकता है अपना प्रोड्यूस, बट अब जो आपका स्मॉल फार्मर है उसके पास ये कैपेसिटी ही नहीं है कि वो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को बियर कर सके, ठीक है। जो छोटा किसान है, क्योंकि मेजॉरिटी इंडिया में जो फार्मर्स हैं, करीब करीब 80% जो फार्मर्स हैं इंडिया के, दे आर स्मॉल फार्मर्स, तो उनकी ये कैपेसिटी, उनकी ये कैपेबिलिटी ही नहीं है कि वो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को भी बियर कर सके, ठीक है। तो फार्मर क्या कह रहा है कि ये जो आपका क्लॉज है कि हम किसी को भी डायरेक्टली सेल कर सकते हैं, कहीं भी जाके सेल कर सकते हैं, इसका हमें कोई फायदा दिख नहीं रहा, ठीक है, इसका हमें तो कोई फायदा दिख नहीं रहा क्योंकि हम तो कॉस्ट ही नहीं बियर कर सकते उतनी। और इससे एक्सप्लॉयटेशन क्या हो सकती है, क्योंकि अभी तक तो ये लाजमी था कि हर एक फार्मर मंडी में ही जाएगा, किसी भी तीसरी कंपनी को अगर खरीदना है तो वो मंडी में आके ही खरीदेगी, ठीक। बट यहाँ पे क्या प्रॉब्लम आ गई, अब क्योंकि मंडियां बीच में से खत्म कर रही है गवर्नमेंट, तो अब किसान को क्या डर है कि आपने बोल दिया अब मंडी में जाना जरूरी नहीं है, ठीक है, धीरे धीरे जब मंडियां खत्म हो गई तब फार्मर के पास अब कोई चॉइस नहीं बची, वो किसको सेल करे, उसको मजबूरी में प्राइवेट कंपनीज को ही सेल करना होगा, ठीक है। अब जब उसको प्राइवेट कंपनीज को सेल करना है, क्योंकि मंडियां अब धीरे धीरे खत्म हो रही हैं, तो यहाँ पे उस फार्मर की एक्सप्लॉयटेशन जो है वो स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि प्राइवेट जो प्लेयर है वो अपनी मन मर्जी के ऊपर जितना उनको प्राइस चाहिए, जिस रेट के ऊपर उनको चाहिए वो उसी रेट के ऊपर खरीदेंगे, ऐसा फार्मर्स को लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ है, एपीएमसीज जो है उनको डाइल्यूट किया जा रहा है। डाइल्यूट इसमें क्या कहा जा रहा है, गवर्नमेंट क्या क्लेम कर रही है यहाँ पे कि हम चाहते हैं कि जो आपके मिडलमैन है ना, मिडलमैन जिसको मैंने आपको कहा था आड़तियाज, गवर्नमेंट चाहती है ये मिडलमैन खत्म हो जाए, ठीक है। गवर्नमेंट क्या चाहती है, ये मिडलमैन खत्म हो जाए, फार्मर डायरेक्ट कंपनी के साथ डील करे, ठीक है, उसको ज्यादा अच्छा जो है बेनिफिट मिलेगा। यस, दो पहलू हैं इसके, मिल भी सकता है और नहीं भी। ये जितनी भी बातें हमने कही है ना दोस्तों, इसमें क्या है, फार्मर को फायदा भी हो सकता है अगर प्राइवेट कंपनीज उसको एक्सप्लॉइट ना करें, ठीक है, और दूसरी तरफ नुकसान भी हो सकता है। अब फार्मर को जो मेन डर है वो इसी चीज़ का है कि अगर अभी हिस्टोरिकली देखें जितने भी इंसिडेंट्स हैं, चाहे आप टेलीकॉम सेक्टर की बात कर ली जाए, ठीक है, किसी भी सेक्टर की, धीरे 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 कंपनियां एक बार तो प्राइवेट प्लेयर्स आते हैं जब एंट्री टाइम पे, तो क्या है, बहुत अच्छी सर्विसेज भी देते हैं, प्राइस भी बहुत अच्छा देते हैं, बट धीरे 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 जैसे ही उनकी मोनोपोली मार्केट में बढ़ जाती है तो वो एक्सप्लॉइट करना स्टार्ट कर देते हैं हर एक जगह पे। चाहे आप ऊबर की बात कर लो, ठीक है, मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, ऊबर प्राइवेट है, ठीक, जैसे आया इंडिया में तो क्या हुआ, लोगों को बहुत अच्छी, बहुत सारे कूपन्स मिल रहे हैं, फ्री राइड्स दे रहे हैं, सब कुछ मिल रहा है, ठीक है, और बहुत ही सस्ता। तो लोग अब क्या हो गया, धीरे धीरे क्योंकि ऊबर पेनिट्रेट करता गया तो जो लोकल टैक्सी वाले थे, जो आपके रिक्शा वाले थे या जिसको हम कहते हैं ऑटो वाले, वो धीरे धीरे ख़त्म होना शुरू हो गए, ठीक है। अब जैसे ही वो प्लेयर ख़त्म हुए, मार्केट में क्या आ गया, ऊबर जो है, ऊबर का मोनोपोली होगी मार्केट में। अब आज की डेट में अगर देखा जाए ना तो आपको फ्री राइड्स मिल रही हैं और आपके प्राइजेस जो हैं, जो पहले एक ऑटो वाला आपसे शायद किसी जगह का पचास रुपये चार्ज करता था, ऊबर आज सौ रुपये कर रहा है। मतलब क्या हो गया, धीरे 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 अब मार्केट में पेनिट्रेट हो गया, दूसरे प्लेयर्स खत्म, तो एक्सप्लॉयटेशन स्टार्ट। तो फार्मर्स का भी यही डर है कि ये इशू आ सकता है इस बिल से। क्लियर दोस्तों? तो ये है हमारा पहला बिल के पहले बिल के क्या इश्यूज है फार्मर को। अब अब अगर सेकंड बिल की बात की जाए, इसको क्लियर किया मैंने आपको पहले ही बोला था कि सेकंड जो बिल है, क्योंकि ये बिल इतने बड़े हैं, ठीक है, बड़ा लिखना, अगर मैं लिखना स्टार्ट कर दूं तो बस पाँच मिनट इसी में हमारे ख़त्म हो जाएंगे, ठीक। दूसरा जो बिल है दोस्तों आपका, दूसरा बिल है the farmers empowerment and protection agreement, ठीक है। ये जो बिल है दोस्तों, इसको हम कह सकते हैं कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग।
ये बिल है फॉर द कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग। मतलब क्या है, पहली बात तो ये समझो कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग क्या होती है। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग होती है जब एक कंपनी एक फार्मर के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करती है। वो कॉन्ट्रैक्ट क्या है, वो कहती है कि जैसे आप एग्जांपल ले लेते हैं लेज की, है ना, लेज जो कंपनी, जो कम, लेज बनते हैं आपके, ठीक, ये कंपनी अब क्या कर रही है, ये फार्मर को कहती है कि आप जो है पोटैटो हमारे जो हमें रिक्वायर्ड है वो उगाइए इस क्वालिटी के, हम उसका आपको अठारह सौ रुपये या दो हज़ार रुपये जितना भी एक्स वाई जेड, ठीक है, मैं जस्ट एग्जांपल ले रहा हूँ कि हम ना आपको दो हज़ार रुपये फिक्स प्राइस है पर क्विंटल हम लेंगे आपसे, ठीक। ये हम कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हैं सोइंग सीजन से पहले, अभी किसान ने कुछ बोया नहीं है ज़मीन पे, उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन हो गया, ठीक है। अब दोस्तों इसके दो पहलू हैं, इसका बेनिफिट भी हो सकता है और इसका नुकसान भी, ठीक है। किस तरह से बेनिफिट क्या है, लेट्स से कि मार्केट में पोटैटोज की सप्लाई बहुत बढ़ गई, ठीक। अब जैसे ही पोटैटो की सप्लाई बढ़ेगी, ठीक है, तो क्या हो गया, सप्लाई बढ़ गई तो उसका प्राइस नीचे आ जाएगा, ठीक। यहाँ पे उस फार्मर को बेनिफिट हो जाएगा। कैसे? क्योंकि उसके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है जिसके थ्रू उसको दो हज़ार रुपये पर क्विंटल ही मिलना है, चाहे प्राइस उसका हज़ार रुपये मार्केट में क्यों ना रह जाए, ठीक है। मार्केट में चाहे हज़ार रुपये प्राइस रह गया, बट उसको कितना मिलेगा, टू थाउजेंड। बहुत अच्छी बात है, ये तो हो गया इसका पॉजिटिव, ठीक। अब दोस्तों नेगेटिव क्या है, अब क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है तो अब क्या है जी, फार्मर ने कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया, सब कुछ है, ठीक है। अब क्या है, फार्मर ना टोटली कंपनी के ऊपर रिलाई करने लग गया, उसकी ज़मीन पे ना वो उसी तरह की खेती करने शुरू कर दी उसने, उसी पोटैटोज़ की खेती करनी शुरू कर दी। अब क्या हुआ कि जैसे धीरे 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 अब उसकी जगह के ऊपर, उसकी ज़मीन के ऊपर वही खेती हो रही है। अब वो रिलाई कर रहा है इस कंपनी के ऊपर। हो सकता है कल को ये कंपनी कह दे कि यार हम तो ना पाँच सौ रुपये में लेंगे, अब कितने रुपए में लेंगे, फाइव हंड्रेड रुपी पर क्विंटल, इससे ज़्यादा हम नहीं देंगे, ठीक है। अगर आपको ठीक लगता है तो आप आओ, अदरवाइज ना आओ। अब क्या हो गया है, जो फार्मर है, अब फार्मर के पास कोई ऑप्शन दूसरी नहीं है क्योंकि वो शुरू से इनके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में काम कर रहा है। तो दोस्तों ये जो बिल है, ये सेकंड बिल, गवर्नमेंट ने तो उसकी इंटेंशन अच्छी ही है, उसने किस इंटेंशन से बनाया है कि सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट के ऊपर क्यों डिपेंडेंट रहते हो आप एमएसपी के ऊपर। एमएसपी में भी आपको गवर्नमेंट आपको क्या इंश्योर कर रही है, मिनिमम प्राइस ना, कि आपको अठारह सौ रुपये पर क्विंटल मिनिमम मिलेगा, ठीक है। तो गवर्नमेंट कहती है कि आप सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट के ऊपर रिलाय ना रहो, आप कोई और भी खेती कर सकते हो, ठीक है। और खेती के लिए आप क्या करो, डायरेक्ट जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट करो। जो फैसिलिटी आपको यहाँ हम दे रहे हैं, ठीक है, वही फैसिलिटी तो आपको उसी तरह की फैसिलिटी आपको प्राइवेट प्लेयर भी देगा, ठीक है। वहां पे भी आपके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन होगा, ठीक, सोइंग से पहले, जैसे हम भी तो आपको सोइंग से पहले ही दे रहे हैं, तो वहां पे भी आपको सोइंग से पहले ही एक कॉन्ट्रैक्ट होगा। अगर आपको ठीक लगे तो आप उसको एक्सेप्ट करो, अगर नहीं लगे तो ना करो, ठीक है। बहुत अच्छी इंटेंशन है गवर्नमेंट की, बट प्रॉब्लम कहाँ पे है? प्रॉब्लम यहीं पे है कि कल को, क्योंकि जो हिस्ट्री बताती है कि जब प्राइवेट प्लेयर्स जो हैं मार्केट में उनकी मोनोपोली हो रही है, तो उसके बाद शुरू होती है एक्सप्लॉयटेशन, ठीक है, कि कल को अगर कंपनी ने ये कॉन्ट्रैक्ट जो है रद्द कर दिया, ठीक, अब एक गरीब किसान है, कितना कोर्ट में जाके लड़ लेगा वो किसी एक प्राइवेट प्लेयर से? बड़े जो आपके कोक कोक जैसे बड़े ब्रांड हैं, लेज जैसे बड़े ब्रांड हैं, इनके साथ कितना एक छोटा फार्मर जो है लड़ाई कर सकता है, ठीक। तो सेकंड जो इसका मुद्दा है वो ये है कि इसमें किसान को अब क्या फील हो रहा है कि हमें एक्सप्लॉइट किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि जब गवर्नमेंट कह रही है ना कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग, तो अब दोस्तों कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में गवर्नमेंट तीनों बिल्स देखो एक साथ लेके आई है, ठीक है। तो फार्मर को डर क्या लग रहा है कि आपके ये तीनों बिल्स क्या करेंगे, गवर्नमेंट की इन्वॉल्वमेंट धीरे धीरे कम कर देंगे, ठीक, और प्राइवेट प्लेयर्स की इन्वॉल्वमेंट बढ़ा देंगे एग्रीकल्चर में, ठीक है। तो प्राइवेट प्लेयर्स की अब देखो पहला बिल जो है वो क्या फार्मर को लग रहा है कि एपीएमसीज को खत्म कर देगा, मंडी को ही खत्म कर देगा, ठीक, गवर्नमेंट मंडी को। तो अब उसमें भी क्या आ गया, टोटल प्राइवेट प्लेयर। तो अब फार्मर के पास कोई चारा नहीं है, कोई जरिया नहीं है, कहीं और चला जाए। दूसरा क्या है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग। क्यों? अब डर क्या है फार्मर को कि गवर्नमेंट ने एमएसपी का क्लॉज नहीं डाला। वो इसीलिए नहीं डाला कि गवर्नमेंट एमएसपी को भी खत्म करना चाहती है, ठीक है। तो इसीलिए गवर्नमेंट क्या कह रही है कि आप ना कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की तरफ जाओ, हम जो आपको एमएसपी में फैसिलिटीज दे रहे हैं वो यहाँ मिलेंगी, ठीक। तो गवर्नमेंट, अब फार्मर को क्या डर है कि गवर्नमेंट अपना ना पल्ला झाड़ रही है यहाँ से कि हमें फ्री करो, आप अब इनके ऊपर रिलाई करो। बट दोस्तों अगेन वही जो मैं बता रहा हूँ कि प्राइवेट जो प्लेयर है वो सिर्फ और सिर्फ किसके लिए प्ले करता है, किसके लिए खेलता है, प्रॉफिट के लिए, ठीक है। जिस चीज में प्राइवेट प्लेयर को प्रॉफिट होगा वो सिर्फ और सिर्फ वही करेगा, ठीक। बट जब गवर्नमेंट की बात आती है, जब एमएसपी की प्राइस बात आती है ना दोस्तों, तो इसमें गवर्नमेंट का एक सोशल मोटिव है। यहाँ पे इसकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि फार्मर जिंदा रहे मरे, उसको अच्छी इनकम हो नहीं हो, इसकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, इसको तो सिर्फ और सिर्फ ये अपना प्रॉफिट। बट जो गवर्नमेंट है उसका एक सोशल मोटिव है, उसकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि फार्मर को अच्छी इनकम भी होती रहे और इकोनॉमी भी अच्छे तरह से रन करे, ठीक।
तो यहाँ पे यही मुद्दा है कि गवर्नमेंट चाहती है कि एमएसपी को धीरे धीरे खत्म कर दें और शिफ्ट कर दे फार्मर्स को किसकी तरफ, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की तरफ। तो ये फार्मर का इस सेकंड बिल के साथ ये मुद्दा है दोस्तों, ठीक है। अब तीसरा जो बिल है, थर्ड बिल जो दोस्तों आपका है, तीसरा बिल, तीसरा बिल है essential commodities amendment act, essential commodities amendment bill, ठीक है। अब दोस्तों ये बिल पहले लेके क्यों आए, असेंशियल कमोडिटीज एक्ट, जो हमारा पहले 1950s का बिल है हमारे पास, असेंशियल कमोडिटीज। दोस्तों कुछ ऐसी कमोडिटीज हैं जिसको ना गवर्नमेंट ने किस कैटेगरी में डाल दिया है, असेंशियल कमोडिटीज, ठीक है। गवर्नमेंट क्या कहती है कि कुछ ऐसी कमोडिटीज हैं वो सबको चाहिए, ठीक है। अगर वो कमोडिटीज ना होंगी मार्केट में या उनकी सप्लाई कम हो जाएगी तो क्या है, उनके प्राइस बढ़ जाएंगे, बट जो गरीब बंदा है उसको भी वो उतनी ही रिक्वायर्ड है, तो यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाएगी। तो गवर्नमेंट ने क्या किया दोस्तों, कुछ एक ऐसी कमोडिटीज हैं उनको क्या टैग दे दिया, असेंशियल कमोडिटीज का। और अब गवर्नमेंट ने क्या बोल दिया कि जो ये असेंशियल कमोडिटीज हैं, जो हमारा पुराना बिल है, ओरिजिनल बिल है, उसमें क्या था कि आप जो ये एसेंशियल कमोडिटीज हैं, जो भी सप्लायर है ना, जो आपका होलसेलर है या रिटेलर है, वो इनको होर्डिंग नहीं कर सकता, इनकी मतलब इनको जमाखोरी नहीं कर सकता। वो क्या है, मैक्सिमम ना अपने पास लेट से के हंड्रेड के जी, अब चीनी की बात कर लो, ठीक है, चीनी अगर बात कर ली जाए आपकी शुगर की, असेंशियल कमोडिटी है, है ना। तो क्या है कि कोई भी बंदा let's suppose कि हंड्रेड के जी से ज़्यादा स्टोर ही नहीं कर सकता चीनी, ये तो बहुत कम है हंड्रेड के जी, तो मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, ठीक। क्यों? क्योंकि मार्केट में उसकी सप्लाई इंश्योर करनी है, क्योंकि शुगर हर एक के लिए इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है, असेंशियल कमोडिटी है। बट अब जो बिल आया है दोस्तों, ये क्या कहता है, ये बिल कहता है कि अनलिमिटेड, अनलिमिटेड स्टोरेज, जितने भी प्राइवेट प्लेयर्स हैं, प्राइवेट प्लेयर्स जो भी हैं वो अनलिमिटेड अमाउंट स्टोर कर सकते हैं इन कमोडिटीज की। तो दोस्तों अब यहां पे एक प्रॉब्लम है, होगा क्या, अब देखो होता है ना त्योहारों में, अदरवाइज आपका जो अनियन है उसका प्राइस बीस रुपए है, बट अब के सीजन में क्या होगा, प्राइस का जो दाम है सौ सौ रुपए किलो चला जाता है, ठीक है। रीजन, सप्लाई साइड में इतनी प्रॉब्लम नहीं आती, बट होता क्या है, जो होर्डिंग है ना, जमाखोरी है, वो बढ़ जाती है। जमाखोरी बढ़ी, अब देखो प्याज है, इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है, ठीक।
लोग सौ रुपये किलो में भी उनको खरीदना पड़ रहा है, ठीक है। तो अब सीन क्या है, जब अनलिमिटेड स्टोरेज हो गई, अब किसी के ऊपर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई पेनल चार्जेस नहीं लगेंगे, ठीक। तो इस सिचुएशन में क्या दिक्कत आएगी, जो आपके बड़े ब्रांड्स हैं, जो बड़े, जैसा कि अगर मैं बात करूं ना जियो मार्ट, ठीक है, रिलायंस, जो आपका रिलायंस फ्रेश है, जियो मार्ट है, ये सारे, या कोई भी एक्स वाई जेड, अब ये क्या करेंगे जी, स्टोर करेंगे। स्टोर किया, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में स्टोर किया, ठीक है। अब क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी में स्टोर कर रहे हो तो आप क्या कर रहे हो जी, मार्केट में सप्लाई, मार्केट में सप्लाई कम कर रहे हो, ठीक। मार्केट में सप्लाई कम हुई तो जैसे ही मार्केट में सप्लाई कम हुई तो क्या होगा, एकदम से रिलीज किया जाएगा। मतलब अब समझो स्टोरेज कर ली जी, अब स्टोरेज कर ली, जब मार्केट में प्राइस क्या हो गया, लेट से कोई इनिशियल उसकी कॉस्टिंग है हंड्रेड, ठीक है। अब फार्मर जो है, अब ये कंपनियां पता है क्या कहेंगी कि हमारे पास तो ऑलरेडी बहुत स्टॉक में पड़ा है, जब नेक्स्ट ईयर आएगा, है ना, इस साल इन्होंने स्टॉक कर लिया, नेक्स्ट ईयर आया, तो फार्मर के पर्सपेक्टिव से बता रहा हूँ, कस्टमर का पर्सपेक्टिव तो दूसरा है। अब जब नेक्स्ट ईयर है, फार्मर इनके पास सेलिंग के लिए आया, क्योंकि अब सरकारी मंडियां खत्म हो चुकी हैं, ठीक है, प्राइवेट प्लेयर को ही सेल करना है, इनके पास आएगा फार्मर, कहेगा जी ये हमने बेचना है आपको। ये क्या कहेंगे, हमारे पास तो बहुत ज़्यादा ऑलरेडी स्टोरेज में पड़ा है, हमें नहीं चाहिए, ठीक है। फार्मर कहेगा कि मैं आपको हज़ार रुपये में बेच सकता हूँ। फार्मर ये कह रहे हैं जी हमारे पास तो ऑलरेडी बहुत स्टोरेज में है, हमें नहीं चाहिए। तो फार्मर की मजबूरी आ जाएगी, वो घर पे रख नहीं सकता, और वो गरीब फार्मर है इसलिए वो कोल्ड स्टोरेज का भी खर्चा नहीं सह कर सकता। तो अब क्या है जी, फार्मर को ये कहेंगे कि भाई अगर तू हमें पाँच सौ रुपये में देना चाहता है तो दे दे, फिर तो हम खरीद लेते हैं, अदरवाइज हमारे पास बहुत ज़्यादा है, जो हमें क्वांटिटी की ज़रूरत है उससे ज़्यादा हमारे पास है। अब क्योंकि फार्मर के पास कोई और ज़रिया नहीं है, फार्मर कुछ और नहीं कर सकता, वो अपने घर में रख नहीं सकता जो भी प्रोड्यूस है, उसको मजबूरी में ये थाउजेंड वाली जो चीज़ है उसको कितने में देनी पड़ रही है, फाइव हंड्रेड में। तो दोस्तों ये जो अनलिमिटेड स्टोरेज का कॉन्सेप्ट है, ये फार्मर क्या कह रहा है, this is only for the private players, कि ये सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट प्लेयर्स को बेनिफिट देने के लिए ये अनलिमिटेड स्टोरेज है। देखा भी जाए तो बिल्कुल सही बात है, क्योंकि गवर्नमेंट तो कोई अनलिमिटेड स्टोरेज करती नहीं है, अगर करती भी एफसीआई के थ्रू वो तो पीडीएस सिस्टम के लिए गरीबों में बांटने के लिए करती है, ठीक है। अब कोई प्राइवेट प्लेयर गरीबों में बांटने के लिए तो करेगा नहीं, वो तो सिर्फ और सिर्फ अपने प्रॉफिट के लिए करेगा, ठीक। तो इस जो ये अमेंडमेंट एक्ट आया है, इसमें क्या मुद्दा है फार्मर्स का, ये अनलिमिटेड स्टोरेज अल्टीमेटली उनको इस तरह से एक्सप्लॉइट करेगी, ठीक है दोस्तों। <clears throat> तो ये तीन हमारे जो Farm bills हैं, मेन मुद्दे इनके ये तीनों हैं। अगर मैं इनको समराइज करना चाहूँ, तीनों जो भी फार्म बिल हैं, जो मेन मुद्दा है, फार्मर चाहता क्या है? फार्मर चाहता है कि उसको एमएसपी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है ये इंश्योर करके दे गवर्नमेंट, ठीक है। मिनिमम सपोर्ट प्राइस को वो क्या कहते हैं कि हमारे लिए इसको लीगल राइट डिक्लेयर करो। लीगल राइट दोस्तों, लीगल राइट क्या होता है कि ये मिलेगा ही मिलेगा, चाहे आप गवर्नमेंट को सेल कर लो चाहे प्राइवेट को सेल कर लो, इससे कम अगर कोई भी आपको देगा उसको जेल होगी, ठीक है। तो फार्मर क्या चाहता है, हमें एमएसपी इंश्योर करो, लीगल राइट। सेकंड, जो फार्मर चाहता है दोस्तों, वो क्या चाहता है कि हमें गवर्नमेंट के भरोसे तो ठीक है, ठीक है, हम क्या चाहते हैं गवर्नमेंट की इन्वॉल्वमेंट हो। फार्मर क्या चाहता है कि गवर्नमेंट की इन्वॉल्वमेंट हो, उसको सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट प्लेयर के हाथों में ना रखा जाए, क्योंकि अगर प्राइवेट प्लेयर के हाथों में रखा तो हो क्या सकता है इन फ्यूचर, आज नहीं आज से 10 साल बाद क्या होगा, वो सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट प्लेयर उस सेक्टर में रह जाएगा, गवर्नमेंट बिल्कुल ही बाहर हो जाएगी। और अगर दोस्तों प्राइवेट सेक्टर के हाथ में आ गई आपकी देश की करीब करीब 45% पॉपुलेशन, करीब करीब 45% पॉपुलेशन जो आपकी डायरेक्ट एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंडेंट है, अगर वो आ गई प्राइवेट प्लेयर्स के हाथ में तो आप देख लो उनकी किस लेवल की एक्सप्लॉयटेशन पॉसिबल है, ठीक है। तो फार्मर दोस्तों चाहता है, जो फार्मर मेनली जो उसके मुद्दे हैं वो यही है, रिफॉर्म करो। फार्मर क्या कहता है जी, रिफॉर्म करो। एपीएमसी जो आपका एक्ट है, इसको, इसमें कुछ रिफॉर्म्स की जरूरत है, वो रिफॉर्म्स करो, ना कि इसको खत्म करो, ठीक है। अगर जो आप बिल लेके आ रहे हो, आप प्राइवेट प्लेयर्स को दे रहे हो पार्टिसिपेशन के लिए मौका, तो उनको डर है कि ये गवर्नमेंट की एपीएमसीज खत्म हो जाएंगी। तो फार्मर चाहता है कि आप एपीएमसीज को ही क्या करो जी, पावर दो और पावर दो, उसमें रिफॉर्म करो ताकि जो बीच की प्रॉब्लम्स है वो खत्म हो जाए, बट एटलीस्ट एपीएमसीज रहें। तो ये मेनली दोस्तों अगर फार्मर की डिमांड के ऊपर देखा जाए तो ये डिमांड है। फार्मर नहीं चाहता कि अपनी ज्योग्राफिकल एरिया को छोड़ के कहीं और की जाए सेल जाके। रीज़न, उसके पास ट्रांसपोर्टेशन का पैसा ही नहीं है, तो वो नहीं चाहता कि जो आप क्लॉज दे रहे हो, जो बेनिफिट गवर्नमेंट दे रही है ना, वो पता है क्या है कि गवर्नमेंट आपको इस तरह के बेनिफिट दे रही है जो आप अवेल ही नहीं कर पा रहे, ठीक। तो फार्मर क्या कहता है कि जो चीज़ हम अवेल कर रहे हैं, ठीक, अब फार्मर क्या कहता है कि आप ना करीब करीब 22 जो आपकी क्रॉप्स हैं, 22 क्रॉप्स के ऊपर गवर्नमेंट डिक्लेयर करती है एमएसपी, बट दोस्तों आज की डेट में भी गवर्नमेंट कभी भी इन 22 क्रॉप को प्रोक्योर नहीं कर रही।
डिक्लेयर कर रही है, प्रोक्योरमेंट नहीं हो रही, ठीक। मेजॉरिटी जो इंडिया का किसान है उसको ये एमएसपी नहीं मिल रहा। तो किसान क्या चाहता है कि रेदर देन ये सारा आप चेंज करो, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग लेके आओ, हम खुश हैं आपके साथ, ठीक है। आप क्या करो, आप हमें ये इंश्योर कर दो कि ये 22 फसलें जो भी किसान बोएगा उसको एमएसपी मिलेगा ही मिलेगा। दुनिया देश के जिस भी कोने में बैठ के वो फसल बोए उसको ये 22 की 22 जो भी आपकी क्रॉप्स हैं उसके ऊपर आपको एमएसपी इंश्योर हो, किसान ये चाहता है, ठीक है दोस्तों। तो ये था आपका इन तीनों बिल्स का एनालिसिस के मेन मुद्दे क्या हैं। गवर्नमेंट की इंटेंशन हम नहीं कहेंगे कि गवर्नमेंट की इंटेंशन गलत है, ठीक है। ये पॉलिटिकल मुद्दा बन चुका है, पॉलिटिकल मुद्दा है। दूसरी जो ऑपोजिशन पार्टीज हैं वो इसको तोड़ मरोड़ के कैसे भी पेश कर रही हैं, बट ये जो बिल है हमारा यहाँ पे मेन फोकस था कि यार क्या इन बिल्स के थ्रू दिया गया है फार्मर को और फार्मर का उसके ऊपर इशू क्या है दोस्तों, ठीक है। होप के जितना भी हमने यहाँ पे डिस्कस किया दोस्तों वो आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। And I wish you good luck. जितना भी है इसको एक बार, अब ये तीनों बिल्स जो है ना ये समझा मैंने दिए यहाँ पे आपको कि क्या मेन कंटेक्स्ट है। अब जो इनका मेन है कि क्या कंटेंट है, क्या कुछ लिखा है, वो आप अब जब पढ़ोगे तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि यार क्या-क्या मुद्दे हैं। Thank you friends.